आप सभी बच्चों को मेरे तरफ से ढेर सारा स्नेहाशीष। प्यारे बच्चों, आज हम लोग हल्दी घाटी नामक जो कविता है इसका अर्थ पढ़ेंगे। इसके लेखक श्याम नारायण पांडे जी हैं, जो हल्दी घाटी के युद्ध का बहुत ही रोचक वर्णन किए हैं, जिसमें महाराणा प्रताप की वीरता और शौर्य का बहुत ही जीवंत वर्णन किए हैं। तो आइए देखा जाए इस कविता का व्याख्या। देखिए, मेवाड़ केसरी देख रहा केवल रण न तमाशा था, वह दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। चढ़ चेतक पर घूम घूम करता सेना रखवाली था, ले महामृत्यु को साथ साथ मानो प्रत्यक्ष कपाली था। चढ़ चेतक पर तलवार उठा करता था भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर चाह भरे, मेवाड़ सिपाही लड़ते थे दूने तिगुने उत्साह भरे। क्षण मार दिया कर कोड़े से, रणकिया उतर कर घोड़े से, राणा रण कौशल दिखा दिखा चढ़ गया उतर कर घोड़े से। क्षण भीषण हलचल मचा मचा राणा कर की तलवार बढ़ी, था शोर रक्त पीने का यह रणचंडी जीभ पसार बढ़ी। वह हाथी दल पर टूट पड़ा मानो उस पर पवि टूट पड़ा, कट गई वेग से भू ऐसा शोणित का नाला फूट पड़ा। जो साहस कर बढ़ता उसको केवल कटाक्ष से रोक लिया टोक लिया, जो वीर बना नभ बीच फेंक बर्छे पर उसको रोक लिया। प्यारे बच्चों, आइए हम लोग इसका अर्थ देखते हैं। कवि कहते हैं, मेवाड़ केसरी देख रहा, हल्दी घाटी के युद्ध में मेवाड़ केसरी अर्थात महाराणा प्रताप, महा मेवाड़ केसरी का जो अर्थ है महाराणा प्रताप से लिया गया है कि मेवाड़ केसरी जो है देख रहा रण न केवल रण न तमाशा था, वह केवल युद्ध नहीं देख रहा था, युद्ध का तमाशा वह नहीं देख रहा था, वह स्वयं दौड़ दौड़ करता था रण, वह मान रक्त का प्यासा था। वह स्वयं युद्ध भूमि में दौड़ दौड़ करके युद्ध करता था, रण करता था, यानी युद्ध करता था, और वह मान रक्त का प्यासा था। मान रक्त माने मान माने मान सिंह, मान सिंह जो है, आप अगर इतिहास पढ़े होंगे तो जानते होंगे, यह जो है कि राजपूत राजाओं का विद्रोह करके और उधर मुगलों से जा कर के मिल चुका था। तो इसलिए जो है कि मान सिंह पर बहुत क्रोधित थे। वही कह रहे हैं राणा प्रताप कि वह मान सिंह के रक्त के प्यासे थे।
तो कवि कहते हैं कि हल्दी घाटी के युद्ध में मेवाड़ केसरी अर्थात महाराणा प्रताप वह केवल युद्ध का तमाशा नहीं देख रहे थे, वे स्वयं दौड़ दौड़ करके अर्थात युद्ध में चारों तरफ दौड़ दौड़ करके खुद युद्ध करते थे और मान सिंह के रक्त के प्यासे थे। वह बार बार मान सिंह को ललकार रहे थे कि वह युद्ध भूमि में आए और उसे अपनी प्यास बुझाएं। <clears throat> चढ़ चेतक चढ़कर चेतक पर घूम घूम करता सेना रखवाली था, ले महामृत्यु को साथ साथ मानो प्रत्यक्ष कपाली था। कह रहे हैं चढ़ चेतक, चेतक आप जानते हैं राणा प्रताप के घोड़े का नाम है, यानी कि महाराणा प्रताप अपने चेतक पर चढ़ करके और घूम घूम करके अपनी सेना की रखवाली करते थे। ले महामृत्यु को साथ साथ मानव प्रत्यक्ष कपाली था, वह महामृत्यु को साथ लेकर माने वह मौत को साथ लेकर के चल रहे थे और एकदम प्रत्यक्ष कपाली के तरह से अर्थात काली के तरह, जिस तरह से युद्ध में जिस तरह से काली रण रणसंहार करती थी, नरसंहार करती थी, उसी तरह से प्रत्यक्ष काली के रूप में महाराणा प्रताप मृत्यु को साथ लेकर के और अपने सेना के साथ मुगलों से युद्ध कर रहे थे। ठीक है, आइए आगे बढ़ते हैं। चढ़चेतक पर तलवार उठा, रखता भूतल पानी को, राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। कवि कहते हैं चढ़ चेतक पर तलवार उठा, यानी चेतक पर चढ़ करके और तलवार लेकर के भूतल माने अपनी मातृभूमि की पानी माने मर्यादा, अपनी मातृभूमि की मर्यादा की वह रक्षा करते थे। वह चेतक पर चढ़ करके यानी अपने घोड़े चेतक पर चढ़ करके और मुगलों के खिलाफ युद्ध करके तलवार लेकर के युद्ध करके अपने भूतल के यानी अपने मातृभूमि की पानी को यानी इसकी मर्यादा को बचा करके रखे हुए थे, अपनी मर्यादा को बचाए हुए थे। राणा प्रताप सिर काट काट करता था सफल जवानी को। राणा प्रताप युद्ध भूमि में अपने शत्रुओं के सिर को काट काट करके अपनी नौजवानी को सफल बना रहे थे, माने अपने युवावस्था को या अपने क्षत्रिय धर्म को सफल बना रहे थे। आगे कहते हैं सेना नायक राणा के भी रण देख देख कर चाह भरे, मेवाड़ सिपाही लड़ते थे दूने तिगुने उत्साह भरे। कह रहे हैं और सेना नायक जो राणा का जो सेना नायक माने राणा प्रताप के जो सेना नायक था, वह इनके रण को देख करके, इनके रण को चाह भरे माने बड़ी इच्छा से, बड़ी चाहत से इनके इनके रण को देख रहा था, इनके युद्ध को देख रहा था और वह अपने सिपाहियों में उत्साह भर रहा था। तो मेवाड़ के सिपाही दूने और तिगुने उत्साह से माने राणा प्रताप के युद्ध को देख करके मेवाड़ के सिपाही जो है दूने और तिगुने उत्साह से युद्ध कर रहे थे।
कवि आगे कहते हैं, क्षण मार दिया कर कोड़े से, रणकिया उतर कर घोड़े से, राणा रणकौशल दिखा दिखा चढ़ गया उतर कर घोड़े से। इस पंक्ति में कवि राणा प्रताप के युद्ध कला का वर्णन करते हुए कहते हैं कि क्षण मार दिया कर कोड़े से, माने कोड़े से एक ही क्षण में वह अपने शत्रु को मार देते थे। रणकिया उतर कर घोड़े से, वह कभी घोड़े पर यानी चेतक पर सवार होकर के युद्ध करते थे, कभी कभी चेतक से उतर करके यानी घोड़े से उतर करके युद्ध किया करते थे। राणा रण कौशल दिखा दिखा चढ़ गया उतर कर घोड़े से। राणा जो है युद्ध भूमि में अपने रण कौशल को दिखा रहे थे और कभी घोड़े पर चढ़ करके युद्ध करते थे और कभी घोड़े से उतर करके युद्ध करते थे। माने एक ही क्षण में घोड़े पर सवार हो जाते थे और एक ही क्षण में घोड़े से उतर जाते थे, यानी यह उनके युद्ध कला का वर्णन यहाँ किया गया है। आगे कहते हैं, क्षण भीषण हलचल मचा मचा राणा कर की तलवार बढ़ी, था शोर रक्त पीने का यह रणचंद रणचंडी जीभ पसार बढ़ी। कवि कहते हैं कि क्षण भर में, माने क्षण भीषण हलचल मचा मचा, एक ही क्षण में वो भयंकर हलचल मचा मचा करके राणा प्रताप युद्ध करते थे। राणा कर की तलवार बढ़ी, माने हलचल मचा करके राणा के हाथ, कर मन होता हाथ, राणा माने राणा प्रताप, राणा प्रताप के हाथ में जो तलवार थी, माने राणा के हाथ की तलवार जो है एक भीषण हलचल मचा करके आगे बढ़ने लगी। था शोर रक्त पीने का यह, और वह तलवार जो है वह रक्त की प्यासी थी, और जो कोलाहल जो युद्ध भूमि में हो रहा था वह रक्त पीने का कोलाहल हो रहा था। रणचंडी जीभ पसार बढ़ी, और ऐसा लगता था स्वयं चंडी इस रणभूमि में, यानी चंडी अर्थात काली, स्वयं काली युद्ध भूमि में अपनी जीभ को पसार करके आगे बढ़ रही थी। कहने का अर्थ ये है कि दैत्यों से युद्ध करते समय महाकाली भी जिस तरह से भयंकर युद्ध करती थी और अपना बड़ा सा जीभ पसार करके और दैत्यों के रक्त को और मतलब पी जाती थी, उसका पान कर लेती थी, उसी तरह से ऐसा प्रतीत हो रहा था कि राणा प्रताप स्वयं चंडी बनकर के युद्ध भूमि में आगे बढ़ रहे हैं। आगे देखिए, वह हाथी दल पर टूट पड़ा, मानो उस पर पब छूट पड़ा, कट गई बेग से भू ऐसा शोणित का नाला फूट पड़ा। कह रहे कि राणा प्रताप हाथी के दल पर इस तरह से टूट पड़े, माने हाथी ए, मतलब दल पर हाथी सैनिक जो थे, हाथी पर सवार जो सैनिक थे, उसके दल पर इस पर इस प्रकार से टूट पड़े, मानो उस पर पवि छूट पड़ा। पवि मन होता है वज्र, वज्र जो है जो इंद्र का एक अस्त्र है उसको कहते हैं। तो मानो उस पर पवि पवि छूट पड़ा, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि मानो उस हाथी दल पर वज्र टूट पड़ा हो। कट गई बेग से भू ऐसा, और उसके प्रहार से भूमि पर, भूमि इस तरह से कट गई थी उसके वेग के प्रहार से, यानी युद्ध में जो ये बर्छी, भाले, तलवार चल रहे थे, हाथी घोड़े के जो टाप या उनके पैरों से जो भूमि इस तरह से कट गए थे कि वहाँ से शोणित का नाला फूट पड़ा, वहाँ रक्त का नाला, माने शोणित माने होता है रक्त, शोणित माने होता है रक्त, रक्त माने खून, और नाला माने नाला, माने खून की नाला, यानी खून के नाला बह पड़ी उस युद्ध भूमि में। माने इतना भयंकर रक्तपात हुआ, इतना ज़्यादा सैनिकों का संहार हुआ, शत्रु सैनिकों का संहार राणा प्रताप के सैनिकों ने किया कि ऐसा प्रतीत हो रहा था जैसे रक्त का एक नाला फूट पड़ा हो। आगे देखिए, जो साहस कर बढ़ता उसको केवल कटाक्ष से टोक दिया, जो वीर बना नभ बीच फेंक बर्छे पर उसको रोक लिया। कवि कहते हैं कि राणा प्रताप जब युद्ध करते थे, उनके सामने जो साहस करके आगे बढ़ता था, जो भी शत्रु पक्ष का सैनिक साहस करके आगे बढ़ता था, केवल कटाक्ष से रोक दिया, उसको कटाक्ष करके, माने भयंकर कटाक्ष करके, व्यंग्य करके उसको टोक देते थे कि तुम मेरे सामने मत आओ, नहीं तो तुम्हारी मौत निश्चित है। तो जो रुक जाते थे उनका तो कुछ नहीं करते थे, लेकिन जो वीर बना नभ बीच फेंक, लेकिन जो वीर बन करके, साहसी बन करके इनके सामने आया, उसको आकाश में फेंक करके और बर्छे पर उसको रोक लिया, और बर्छे पर नहीं भाले पर उसको रोक लेते था, भाले से उन, उसको रोक करके उसका वध कर देते, उसकी हत्या कर देते थे। आगे कहते हैं, क्षण उछल गया अरि घोड़े पर, क्षण लड़ा सो गया घोड़े पर, वैरी दल से लड़ते लड़ते क्षण खड़ा हो गया घोड़े पर। कहते हैं कि राणा प्रताप का युद्ध कौशल ऐसा था कि क्षण उछल गया, माने एक ही क्षण में वह अरि, अरि माने होता है शत्रु और घोड़ा माने घोड़े, एक ही क्षण में वह अपने घोड़े से छलांग लगा करके शत्रु के घोड़े पर पहुँच जाते थे। क्षण लड़ा सो गया घोड़े पर, और अगले ही क्षण वह अपने घोड़े पर आकर के युद्ध करते थे, और कभी घोड़े पर सो करके युद्ध करते थे, कभी घोड़े पर खड़े होकर के युद्ध करते थे। वैरी दल से लड़ते लड़ते, मतलब शत्रुओं से लड़ते लड़ते क्षण खड़ा हो गया घोड़े पर, और एक उसी एक ही क्षण में घोड़े पर सवार होकर के युद्ध करते थे। मतलब कह रहे हैं कि राणा प्रताप के युद्ध कौशल ऐसा था कि एक ही क्षण में वह अपने घोड़े चेतक से उछल करके शत्रु के घोड़े पर चले जाते थे और वहाँ युद्ध करना शुरू कर देते थे, और एक ही क्षण में अपने घोड़े पर आकर के सो करके युद्ध करना शुरू कर देते थे। शत्रुओं से लड़ते लड़ते कभी-कभी अपने घोड़े पर खड़े होकर के, माने चेतक पर खड़े होकर के युद्ध करते थे। आगे देखिए, आगे कहते हैं, क्षण भर में गिरते रुंडों से, मदमस्त गजों के शुंडों से, घोड़ों के विकल वितुंडों से, पट गई भूमि नरमुंडों से। कह रहे हैं तुंडों, अब यहाँ अर्थ थोड़ा सा देखते चलिए। ये जो यहाँ है रुंडों, रुंड का मतलब होता है धड़, यानी मनुष्य का धड़, यानी सिर अलग और धड़ अलग। मुंड, मुंड माने होता है सिर, ठीक है ना, नरमुंड माने सिर, और सुंड माने होता है सूंड, और विटुंड माने होता है चाप, ठीक है ना, जो घोड़े का जो चाप होता है, ठीक है ना, उस, उसको कहते हैं, घोड़े का जो टाप होता है उसको वितुंड कहते हैं, ये वितुंड। तो कह रहे हैं कि राणा प्रताप के युद्ध में, यानी हल्दी घाटी के युद्ध में जब युद्ध चल रहा था तो क्षण भर में गिरते रुंडों से, मने हर क्षण रुंड मने धड़ जो है कि सिर से धड़ अलग हो रहे थे। मदमस्त गजों के सुंडों से, मदमस्त मन मतवाले, गज माने हाथी, मतवाले हाथी के सुंडों से, माने मतवाले हाथी के सुंडों से जो है हर क्षण लोगों के धड़ अलग हो रहे थे। माने ये कि इनके कहने का तात्पर्य है कि कभी वह हाथी सवारों के साथ युद्ध करते थे तो उनके सुंडों से, माने हाथी के सूंड काट काट करके वह ज़मीन पर गिरा देते थे। और कभी मतलब जब लोगों से जब युद्ध करते थे, शत्रु पक्ष से जब युद्ध करते थे तो रुंडों यानी उनके धड़ों को काट काट करके अलग कर रहे थे। घोड़ों के विकल वितुंडों से और घोड़ों के व्याकुल माने इधर उधर दौड़ते हुए व्याकुल घोड़ों के टापों से ये और ये पट गई भूमि नरमुंडों से, या नरमुंड माने लोगों के सिर से, मतलब जो शत्रुओं के सिर से जो है यह पूरा युद्ध भूमि जो है पट गया था। ठीक है, आगे देखिए। ऐसा रण राणा करता था पर उसको था संतोष नहीं, क्षण क्षण आगे बढ़ता था वह पर कम होता था रोष नहीं। कह रहे हैं राणा प्रताप इसी प्रकार का युद्ध करता था, इसी प्रकार के राणा प्रताप युद्ध करते थे, लेकिन उसके बाद भी उनको संतोष नहीं था। माने वो बहुत भयंकर और प्रलयंकारी युद्ध करते थे। वह हर क्षण हाथियों के सूंड को काटते थे, शत्रु पक्ष के सिर और धड़ को अलग कर देते थे और पूरा युद्ध भूमि नरमुंडों से यानी लोगों के सिर से पट गया था, लेकिन फिर भी उनको जो है कि संतोष नहीं था। क्षण क्षण आगे बढ़ता था वह पर कम होता था रोष नहीं। वह हर क्षण युद्ध भूमि में आगे बढ़ते चले जाते थे, लेकिन उनका रोष, उनका क्रोध कम नहीं हो रहा था।
कम क्यों नहीं हो रहा था? क्योंकि जो राजपूतों से विद्रोह करके, यानी अपने जन्मभूमि से विद्रोह करके और विदेशियों यानी मुगलों से जो मान सिंह जा करके वहाँ उन, उनके पक्ष में मिल गया था, इसलिए वह मुगलों से ज़्यादा मान सिंह पर क्रोधित थे कि यह जो है कि यह मतलब एक तरह से अपनी मातृभूमि का विद्रोही है, राष्ट्रद्रोही है, इसलिए सबसे पहले मैं उसका वध करूँगा। आगे देखिए, कहते हैं, कहता था कहता था लड़ता मान कहाँ, मैं कर लूँ रक्त स्नान कहाँ, जिस पर तय विजय हमारी है वह मुगलों का अभिमान कहाँ। कह रहे थे, कह रहे हैं कवि कि राणा प्रताप कहते थे कि मान कहाँ, मन मान सिंह कहाँ है, मैं उसी मान सिंह का रक्त का प्यासा हूँ, मैं कर लूँ रक्त स्नान कहाँ। कह रहे को मान सिंह कहाँ है, मैं उसके रक्त से आज स्नान करूँगा, क्योंकि मैं बिना उसका वध किए, बिना उसके रक्त से स्नान किए मैं यहाँ से वापस जाने वाला नहीं हूँ। आगे कहते हैं, जिस पर तय विजय हमारी है वह मुगलों का अभिमान कहाँ। जिस युद्ध भूमि में, जिस इस युद्ध में हमारा विजय निश्चित है, वह मुगलों का अभिमानी जो मान सिंह है वह कहाँ है, मैं उसका वध करके उसके रक्त से स्वयं स्नान करूँगा। अर्थात ये उनका रोष प्रकट हो रहा था, उनका क्रोध प्रकट हो रहा था, उसी का वर्णन यहाँ किया गया है। ठीक है, तो ये बहुत आसान सा अर्थ है, कहीं कोई ज़्यादा दिक्कत आपको नहीं होना चाहिए, क्योंकि ये सीधे खड़ी बोली में है और कोई बहुत क्लिष्ट शब्दों का प्रयोग भी नहीं किया गया है। फिर भी अगर कहीं कोई दिक्कत आपको हो, किसी भी पंक्ति में, किसी भी लाइन में अगर आपको दिक्कत हो, तो आप कमेंट बॉक्स में जा कर के कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं। इसको मैं और भी सरल ढंग से बता दूंगा। और इसके काव्य सौंदर्य को भी मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो काव्य सौंदर्य में आप लिख लेंगे, पहला पॉइंट आपका ये होगा कि राणा प्रताप के या महाराणा प्रताप के वीरता का ओजपूर्ण वर्णन किया गया है, एक बिंदु ये हो जाएगा। दूसरा पॉइंट लिख लेंगे कि भाषा तत्सम युक्त खड़ी बोली लिख देंगे कि भाषा तत्सम युक्त खड़ी बोली है। अगला तीसरा पॉइंट लिख देंगे, गुण ओज गुण है। चौथा पॉइंट लिख लेंगे, रस वीर रस का वर्णन किया गया है। पांचवा पॉइंट, शब्द शक्ति लक्षणा और व्यंजना, इसमें दोनों शब्द शक्ति है, लक्षणा भी है और व्यंजना भी है। अलंकार, अलंकार में अतिशयोक्ति अलंकार का बहुत अधिक वर्णन किया गया है और अनुप्रास अलंकार का भी प्रयोग किया गया है। तो दोनों अलंकार आप लिख सकते हैं, अतिशयोक्ति और अनुप्रास अलंकार का वर्णन किया गया है। तो इस तरह से आपका ये काव्यगत सौंदर्य हो जाएगा। तो आपका यह ये काव्य का पोर्शन आज कंप्लीट होता है। अब इसके बाद से हम लोग अगले वीडियो में अगले चैप्टर के साथ मिलेंगे। आप सभी लोगों को एक बार पुनः बहुत बहुत धन्यवाद।